सब टीवी पर टेलीकास्ट होने वाले सीरियल बालवी रिटन्स में इन दिनों देखने के लिए मिला खोब सारा ड्रामा लेकिन आने वाले एपिसोड सो होने वाले हैं और भी जादा इंट्रोस्टिंग क्योंकि भारतनगर में होने वाला है क्रिस्मिस सेलिब्रेशन जी हां दोस्तों यहां पर सभी होंगे बहुत ही ज्यादा खुश क्रिस्मिस को लेकर सभी बच्रे और बड़े काफी सादा एकसाइटिड होंगे वहीं भरतनगर में इसे काफी धूमधाम से मनाया जाएगा इसी के साथ आप देखेंगे कि चिंटो चिंटे विश मांगते हुए भ खादसा कि क्रिस्मिस ट्री में लग जाएग या गर दोनों ही होंगे बहुत जादा परिशान वहली सी के साथ आप देखने वाली हैं कि भरतनगर में सभी बहुत जादा खुश होंगे देबू विवान चिंटो चिंटी खुशी और बड़े काफी खुश होंगे और के लोगों के सामने कोई ना कोई परिशानी खड़ी करता ही रहता है और ऐसे में वो यही मौका ढूनता है कि किस मौके पर उसे क्या चाल चलनी है और यहां पर रे को मिलने वाला है क्रिस्मिस का ये मौका जहां वो अपने शक्तियों से अपने जादू से एक बर फिर से लो लेकिन इनहीं गिफ्ट के जरीए मचेगी तबाही बिलकुल सही सुना आपने यहाँ देखने वाले हैं कि आदी राज सेंटा क्लोज आएगा और विवान की मदद से सभी बच्चों को गिफ्ट बातेगा लेकिन इन्हीं गिफ्ट के जरीए होने वाला है कुछ ऐसा जिससे सभी की नेंदर जाएगी जहां आप देखेंगे कि भारतनगर के बच्चे बड़े सभी बन जाएंगे बंदर जी हां आप देखने वारे हैं कि चिंटो चिंटी आधी रात उठेंगे और देखेंगे कि दोनों के ही हाथों पर लंबे लंबे बाल उगाए हैं दोनों के ही हाथों के नाकुन काफी लंबे हो गई हैं जिसे देखकर वो दोनों बहुत ही जादा डर जाएंगे और ये हाल ना सिर्फ चिंटू चिंटी का होगा बलकि भारतनगर के बाकी बच्चों और बड़ों का भी होने वाला है और इसमें हमारा विवान भी शामिल होगा और बाकी बड़े भी शामिल होंगे अपनी ये हालत देखकर इनके होश उड़ने वाले हैं इनकी नेंद हराम होने वाली हैं इन्हें ये पता ही नहीं चल पाएगा कि ये सब कुछ किस की वज़ा से हुआ है और ये रे की वज़ा से होगा जो सेंटा क्लोस के गिफ्ट्स को अपने गिफ्ट्स के साथ बतल देगा और ये गिफ्ट्स होंगी काफी खतरनाक और जो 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 इन गिफ्ट्स को खोलेगा इन गिफ्ट्स को पाएगा उसका होगा ऐसा बुरा हाल तो अब देखना ये होगा कि कैसे बालवीर इस मुसीबत से बाहर निकलता है कैसे वो रेकी इस वार का जवाब देता है होगा क्या यही सब देखना काफे इंट्रोस्टिंग होने वाला है कि किस तरह से हमारा देबू यानि की बड़ा बालवीर इस मुसीबत से बाहर निकलने का रास्ता ढूनता है कैसे करता है वो सब ठीक जिससे वापस हर कोई अपने इंसानी रूप में आ जाए होगा क्या ये जानने के लिए देखना न भूले सब टीवी पर बाल वीर रेटन्स